अमृता बेल यानी कि इस पौधे को एक अमृत के समान माना गया है। हमारे पुराणों में भी इसका कुछ वर्णन देखने को मिलता है। मान्यता है कि लंका युद्ध के दौरान भगवान राम ने इंद्रदेव से प्रार्थना की कि इस युद्ध के दौरान बंदर, भालू जितने भी जानवर मारे गए हैं उन्हें वह फिर से जीवित कर दे। इंद्रदेव ने उन्हें पुनर्जीवित करने के लिए उन पर स्वर्ग से अमृत की वर्षा की। वे सब जीवित हो गए और जहाँ जहाँ अमृत बूंदें गिरी वहाँ अमृत बेल जो है उत्पन्न हुई, मतलब इस बेल का जो है उत्पत्ति हुई। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही गुणकारी, चमत्कारी एक ऐसे औषधि पौधे के बारे में जिनका इस्तेमाल आयुर्वेद चिकित्सा के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। जी हाँ दोस्तों, लोग इसे एक ईश्वरीय वरदान से कम नहीं समझते हैं, इसलिए इसका नाम अमृता बेल भी रखा गया है। साथ ही लोग इसे गिलोय के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए इस वीडियो पे दोस्तों हम सीखने वाले हैं कि इस औषधि पौधे को हम कटिंग के द्वारा किस तरह से लगा सकते हैं। ये वीडियो पूरी अपडेट के साथ है, तो चलिए इस वीडियो को हम बिना स्किप किए पूरी वीडियो को देखेंगे। नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबों का मेरे इस organic green garden चैनल पर, और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक औषधि पौधे के बारे में। ये आप देख सकते हैं, ये है गिलोय की बेल। इसे लोग अमृता बेल के भी नाम से हम जानते हैं। दोस्तों इस बेल का आयुर्वेद चिकित्सा के क्षेत्र में बहुत ही इस्तेमाल किया जाता है, बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों हाल ही में कोरोना महामारी के दौरान गिलोय की जो पहुंच थी वो हर घर तक हो गई थी। औषधि गुणों से भरपूर होने के कारण ये जो बेल थी, ये जो गिलोय थी, लोगों को लोगों के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो रही थी। साथ ही दोस्तों ये शरीर के कई बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद होने के साथ-साथ रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी ये बढ़ाती थी। तो लोग बहुत आ, लोग इसके सेवन करते थे, बट इसका सेवन दोस्तों आप अपने डॉक्टर के अनुसार ही करनी चाहिए। इसका अधिक डोज या फिर कम डोज आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है, इसलिए दोस्तों आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही आप इसका इस्तेमाल करें तो आपको आपके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। कई लोग इसकी पहचान भी नहीं जानते हैं कि गिलोय को हम किस तरह से पहचान सकते हैं। आइए मैं आपको इस वीडियो के आ, वीडियो में के माध्यम से मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं गिलोय की जो पत्तियाँ होती है वो बिल्कुल पान की आकृति होती है। जो पान की जो पत्ते होते हैं कुछ इस तरह से होती है, बट ये थोड़ी सी गोल होती है और काफ़ी डार्क ग्रीन होती है। इसकी तना आप देख सकते हैं, ये बेल है और इसकी तना होती है, इसकी ब्रांचेस भी बहुत ज़्यादा होती है और इसकी तना जो है इसकी लंबाई काफ़ी बड़ी हो जाती है। जब ये पौधा मैच्योर होती है तो इसमें फूल भी आते हैं, इनके छोटे-छोटे फल भी लगते हैं।
तो चलिए आज हम इसकी कटिंग किस तरह से लगाएंगे। इसकी कटिंग के लिए ये आप देख सकते हैं, इस तरह की कलम को आपको कलेक्ट करनी होगी। कलम को आपको लगभग पाँच इंच या फिर छः इंच की कलम आपको लेनी है और कुछ इस तरह की कलम आपको लेनी है, बिल्कुल तिरछा कट लगानी है। ये आप देख सकते हैं ये 45 डिग्री के एंगल पर कट किया गया है, बिल्कुल तिरछी और शार्प कट, मतलब ऐसा कट करें कि बिल्कुल एक बार में कट जाए और बिल्कुल शार्प हो। कटिंग के लिए आप इस तरह की नोड एरिया का इस्तेमाल करें। ये आप देख सकते हैं यहाँ से पत्तियाँ निकलती है, जहाँ से इसकी नई ब्रांच निकलती है उसे हम नोड एरिया के नाम से जानते हैं। बस जस्ट उसी के नीचे से हम कट करेंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ नोड एरिया है, बस इसी के नीचे से हम कट करेंगे। कट करते समय ध्यान रखनी इस तरह से आपको तिरछी कट करनी है, बिल्कुल साफ कटिंग होनी चाहिए। तो चाकू भी आपको बिल्कुल तेज़ होनी चाहिए कुछ इस तरह से। और लगभग हम चार इंच या फिर छः इंच की कलम ले सकते हैं। तो चलिए एक एक करके हम कट कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं ये नोड एरिया है, तो बस जस्ट इसी के सामने हम कट कर देंगे। नोड एरिया के जस्ट अगर सामने अगर आप कट करते हैं, वो भी 45 डिग्री के एंगल में तिरछी कट इस तरह से कट करेंगे तो बहुत सारे कलम जो है इससे यहाँ से जड़ निकलने की जो संभावना होती है, रूट डेवलपमेंट जो होती है, वो बहुत ही तेज़ी से होती है। तो चलिए इस तरह से सभी जगह से हम कट कर लेंगे। और अब जो है ये इस तरह की डिस्पोजेबल गिलास हम लेंगे, प्लास्टिक की जो गिलास होती है इस पे हम लगाने वाले हैं। लगाने के साथ ही आपको ध्यान रखनी है इस तरह की होल आपको नीचे बनानी है, एक बॉटम होल बनानी है, ताकि जब भी हम पानी देंगे तो वो एक्स्ट्रा पानी जो भी होगी वो जड़ों से बाहर निकल जाए, मतलब इस होल से बाहर निकल जाए। तो सभी गिलास में आप एक छोटे-छोटे सा, छोटा-छोटा सा एक आपको होल बना लेनी है। तो सबने अभी आप देख सकते हैं ये हमारी तैयार हो चुकी है। सॉइल मीडिया के बारे में हम बात करेंगे कि इसकी मिट्टी किस तरह से होनी चाहिए। मिट्टी बिल्कुल भुरभुरी होनी चाहिए, वेल ड्रेन होनी चाहिए, मतलब इसमें जब भी हम पानी दें तो सिर्फ नमी और मॉइस्चर इसकी मिट्टी में रहे। तो इसलिए हमने एक हिस्सा रेत ली है और एक हिस्सा हमने मिट्टी ली है। साधारण सी मिट्टी है, ये आप देख सकते हैं, एक, एक हिस्सा मिट्टी और एक हिस्सा बालू, रेत, रिवर सैंड जो होती है, दोनों को हम अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं इस तरह से रेत जब हम मिट्टी में मिलाते हैं तो बिल्कुल वेल ड्रेन हो जाती है, पोरस हो जाती है, बिल्कुल भुरभुरी हो जाती है। तो इस बात को आपको ध्यान रखनी है। चलिए अब हमारी सॉइल जो है बिल्कुल प्रिपेयर हो चुकी है। एक एक करके हर डिस्पोजेबल गिलास में हम इसे फिल कर लेंगे। फिल करते समय ध्यान रखनी है मिट्टी को प्रेस नहीं करनी है, बिल्कुल बिल्कुल जो है हल्के हाथों से आपको भरनी है, कुछ इस तरह से अभी आप देख सकते हैं।
वेल, अब हमारे जो ग्लास है वो भर चुकी है। नोड एरिया आपको ध्यान रखनी है। एक बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है, ये आप देख सकते हैं ये नीचे की हिस्सा है। नीचे की हिस्सा जो होगी उसे आपको मिट्टी में दबानी है और ऊपर वाला आपको जाहिर सी बात है ऊपर में ही रखनी है। कई बार हम कटिंग लगाते हैं तो ऊपर वाली जो हिस्सा होती है उसे हम नीचे लगा देते हैं और नीचे वाला ऊपर हो जाती है। इससे हमारी कटिंग जो है ऑलरेडी पहले से ही फेल हो जाएगी। तो इस बात को आपको ध्यान रखनी है, जो नीचे वाली हिस्सा होती है मतलब जड़ के नीचे वाली जो होती है उसे आपको मिट्टी में दबानी है। ये आप देख सकते हैं इस तरह से तिरछी कटिंग हमने नोड एरिया के सामने किया हुआ था। तो चलिए अब इसे एक एक करके हम इस तरह से गिलास पर सेट कर लेंगे और चारों तरफ से हम मिट्टी को इस तरह से फिल करते जाएंगे। लगाने के साथ ही आपको अच्छे से वाटरिंग करनी है और इसे आपको लगभग चार से पाँच दिन थोड़ी छाँव वाली जगह में रखें, सेमी शेड वाली जगह में रखें, खुली जगह होनी चाहिए और ब्राइट लाइट होनी चाहिए। हवादार अगर जगह होगी तो वो बहुत ही परफेक्ट होगी। तो आप ये देख सकते हैं अच्छे से हमने वाटरिंग की है और वाटरिंग करके अब चलिए हम मिलते हैं कुछ दिन बाद, देखेंगे कि इसकी आगे की ग्रोथ कैसे चलने वाली है। तो चलिए हम कुछ वेट करते हैं और मिलते हैं अपडेट वीडियो के साथ। तो चलिए आफ्टर सेवन डे दोस्तों सात दिन की बाद की रिजल्ट है और आप देख सकते हैं इसकी नई ग्रोथ एक यहाँ से निकल चुकी है, नई शूटिंग इसकी अब आ चुकी है, यानी कि यह अब जब बहुत जल्दी ये पत्तियाँ बन जाएगी। और एक यहाँ से नई ग्रोथ आप देख सकते हैं कि यहाँ से भी इसकी शूटिंग्स जो है वो निकल रही है, बहुत ही जल्दी इसकी पत्तियाँ आ जाएगी। तो चलिए कुछ और वेट करते हैं आगे की रिजल्ट देखने के लिए, मिलते हैं हम कुछ दिन बाद। आफ्टर सेवेंटीन डे दोस्तों सत्रह दिन की बाद के रिजल्ट और आप देख सकते हैं हर कटिंग पर नई नई जो पत्तियां है वो आ चुकी है, मतलब ग्रोथ जो है अब बिल्कुल स्टार्ट हो चुकी है। I mean कि अब जो इसकी ग्रोथ है काफ़ी तेज़ी से होगी। यहाँ से आप देख सकते हैं इसकी दो पत्तियाँ अब जो है बन चुकी है, एक यहाँ से भी इसकी पत्तियाँ आ चुकी है, ये आप देख सकते हैं। तो इस तरह की जगह पे रखें जहाँ थोड़ी सी मॉइस्चर हो, नमी हो, ऐसे जगह पे, या तो फिर आप पेड़ पौधे के आसपास अगर आप देख रख देंगे तो बहुत जल्दी कटिंग जो है हमारी लगने की जो चांसेस है वो आ, बिल्कुल बढ़ जाती है। ये आप देख सकते हैं यहाँ से इसकी नई ग्रोथ बढ़ चुकी है और अच्छे से एक बिल्कुल ग्रीन पत्ते जो है इसके लीफ जो है वो आ चुकी है। तो ये आप देख सकते हैं कुछ में अभी हमारी पत्तियाँ नहीं आई हुई है। चलिए हम कुछ और वेट करते हैं और आगे के रिजल्ट देखने के लिए हम मिलते हैं कुछ दिन बाद।
आफ्टर थर्टी नाइन डे दोस्तों पूरे उनचालीस दिन की बाद की रिजल्ट है और आप देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त इसकी ग्रोथ हो चुकी है। इसकी बेल जो है काफ़ी बढ़ चुकी है और पत्तियां भी आप देख सकते हैं काफ़ी बड़े बड़े इसकी पत्तियां भी आ चुकी है, काफ़ी डार्क ग्रीन जो देखने में बेहद ही खूबसूरत लग रही है। दोस्तों गिलोय जो है एक बहुत ही फ़ायदेमंद एक औषधि पौधा है और गिलोय का ऐसा कहा गया है कि अगर आप नीम के पेड़ पे अगर आप चढ़ा देंगे तो गिलोय की जो जो फ़ायदे हैं, जो गुण हैं, वो और भी बढ़ जाती है। कहा जाता है कि गिलोय जो है जब आप किसी पेड़ के ऊपर चढ़ा देते हैं, किसी भी पेड़ पौधे के ऊपर चढ़ा देते हैं, तो उस पेड़ की जो गुण है, कुछ गुण इनके अंदर आ जाती है। इसलिए लोग नीम के ऊपर इसे चढ़ाते हैं और नीम के ऊपर जब आप इस गिलोय को चढ़ा देंगे तो ये गिलोय बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ही गुणों से ये भरपूर हो जाती है। तो अब हम इसे प्लांटेशन कर सकते हैं, किसी भी जगह पे आप इसे लगा सकते हैं और आप देखेंगे इसे आप लगाने के साथ ही इसकी जो ग्रोथ है बहुत ही ज़बरदस्त होती है। इसकी बेल काफ़ी लंबी चली जाती है और इनके ब्रांचेस बहुत सारे निकलते हैं और आने वाले दिन में इसकी ग्रोथ बहुत ही अधिक बढ़ जाती है। ये आप देख सकते हैं यहाँ से भी इसकी रूट निकल रही है। मॉइस्चर क्रिएट होने की वजह से यहाँ से इसकी नई रूट आ रही है। एक कटिंग अभी हमारी अभी तक नहीं चली है और ये भी कटिंग बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगी, कुछ वेट करेंगे हम। और अभी आप ये देख सकते हैं इसकी बेल काफ़ी बढ़ रही है। तो चलिए अब हम कुछ दिन बाद हम इस पौधे को किसी ऐसे जगह पे प्लेस कर देंगे जहाँ पर इसकी ग्रोथ सही से हो सके। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा। Then channel पे अगर आप नए होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बगल में बेल आइकन घंटी भी आपको दिख रही होगी, उसे भी आप ऑल ऑप्शन पर सेट कर ले ताकि इस तरह की हर अपडेट वीडियो जो भी होगी आपको सबसे पहले आपके मोबाइल पे एक नोटिफिकेशन मिल जाए करेगी। तो जो मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी नई वीडियो के साथ नई जन।